तो नमस्ते दोस्तों मेरा नाव मंदीप और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा चार ऐसे माइक्रोफोन्स बताऊंगा आपको कि जो आपके अगर आपने एक बार ले लिये मालो आप बीगिनर हो आप सोच रहे हो कि मेरे को अपना म्यूजिक स्टूडियो बनाना है मेरा खुद का पर्सनल यूज़ के लिए या कुछ बाहर का काम करने लिए भी आपप्रोड़ोकांश्टिंग करते करते है करते हो उसमें पर लाकको माइक्रोफोन चाईए होता है तो मैं आप आज आपको-चार ऐसे сторон को जो आपको छे से साथ हजार से निचे निचे आपको एकदम बड़िया क्वाल्टी देंगे ठीक है तो तो देखिए भाई लोग यह है माउनो का माइक्रोफोन और काफी अच्छा है इसका रिव्यू देखा है मैंने यूटूब पे कहीं सारी वीडियो देखी है इसका प्राइस देखि लिजिए यूएस भी है आपको कोई भी ओडियो इंटरफेस की जरूरत नहीं है इसमें आपने सिंपल प्लक किया अपने PC में और इट विल स्टार्ट वरकिंग ठीक है यह वरक करना स्टार्ट कर देगा और इसमें कोई भी ड्राइवर वगारा भी नहीं चाहिए आ अब को देखिए बहुत अच्छा आपको इसमें डिली मिल रही है कि इसमें आपको हैडफॉन भी मिल रहे हैं और युवद și भी मिल रहा है डिए स्टैंट भी अलग से कम से 500 का आएं बाइश को दान्यवार शैसो तक का आता है ये इस्टैंड और ये रिक्तलृट ऑन्वी शुरू के कुछ साल आपको यह है कि भाई मैं अभी लर्निंग स्टेज में हूँ और आपको यही कहना चाहूंगा कि आप अगर बिगिनर हैं तो पहले ही मत इतना जादा खर्चा करो मेरे भाई कि आपने रोड का माइक ले लिया और बेर डैनिमिंग के हैड़फोन और हम तो बनेंगे भाई मिजिक डारेक्टर विजिक प्रोडूसर शुरू में कुछ मत खर्चो भाई यह जुगाड ले लो बस सिंपल सी बात है ताकि आपको रिकोर्डिंग वगरा नहीं रिकोर्डिंग वगरा आप कर सोको अगर आप वोकल मिक्सिंग की प्रैक्टिस करते हो तो वह आप असानी से कर सकते हो ठीक है 5000 में आपको मिल रहा है सबसे बैस टील है अगर आप लेना चाहें तो उसके अलावा अब जीन भाईयों को चाहिए कि यार हमारा बजट थोड़ा सा उपर है हम एक ओडियो इंटरफेस भी ले सकते हैं उस रेंज का माइक चाहिए अपने कर देंगो कंडेंसर माइक्रोफ़ोन और एक बात ю सिंपल मstep यह कवाल्ट्य अच्छी देगा ठिक है यूसवी का पॉर्ट होता है यूसवी पॉर्ट में जबकि माइक का इनपुट होता है वह उपयों था सही नहीं होता गिए उसमें कावर सुगों加न डाल सी वनौ एक नंबर क्वालिटी ठीक है बढ़िया है और बिगिनर के लिए तो बहुत बहुत ज्यादा अच्छा है और सिर्फ और सिर्फ 4190 यानि कि यह 4200 का मालव ठीक है से बहुत अच्छा है बाई स्टूडियो कंदेंसर है यह वाकिए कंदेंसर माइक्रोफोन है बट आपको इसक लिए ऐडियो इंटर यह चाहिए गां इसको 48 पर पोर्टी एट वोल्ट की फेंटम पावर चाहिए होगी इसको तभी चलेगा ठीक है इसे जिलानी चलेगा अगर आपको फिर भी यह है कि भाई हम वह नहीं कर सकते आफर्डव नहीं कर सकते तो आप क्या कर सकते हो आप एक एक्सलार टू यूएस्बी केबल ले लो चल जाएगा बढ़िया है ठीक है बट क्वाल्टी थोड़ी सी कम होगी लेकिन हाँ इसके साथ अगर अगर अच्छा चलेगा भाई ठीक है यह देखिए प्रोफेशनल लार्ज सप्रेश्ट ओडियो क्वाल्टी ठीक है यह पड़ ल माइक से रिकोड़िड है ठीक है बाकी सब कुछ माइक पर नहीं होता कुछ आपकी स्केल्स भी चाहिए होती है कुछ इन्वायरमेंट भी चाहिए होता है रिकोडिंग के दोरान तब यह बैस्ट वोकल्स हो निकल के आती है ठीक है उसके बाद जिन भाईयों का बिल्कुल बजट नहीं है कि वह यार कुछ माइक के प्लंवेस्ट कर सकें तो उन बहन के लिए विल्कुल डूर 27 कोई माइक नहीं है बोया का है वह लेपल देखने में तो कम सेघम है कि दिखने में अश्टूडियो जैसे बाइआ कुछsenही दो साल चलाएं मेने से क्वाल्टी में आगर मैब से सीच्छी बात करूं तो ये इस केळल के साथ एक दमकबाड वर्क करता है ठीक है एक दमकबाड कुछ काम का नहीं है रही है तो मैंने इसे एक दो साल गूजा रहे है अपने उसके बात मैंने एक पाडियो इंटरफेस ले लिया था बेहिंजर का यूम 2 तो उसके साथ इसने काम अच्छा करना शुरू कर दिया बट यह इंडस्ट्री लेवल कभी नहीं टेच कर सकता यह माइक मैं आपको पहले बिता रहा हूं जितना कम इसका प्राइस है उतनी ही कम इसकी क्वालिटी भी ह तो अगर आप सोच रहे हो कि हमें अच्छी क्वालिटी के इंडस्ट्री लेवल वे विटर कर जाएं उस क्वालिटी के सोंग हमें बनाने हैं तो यह माइक कप किसी काम का भी नहीं है हां अगर आप मालो आपको प्रैक्टिस के लिए को माइक चाहिए छो आपको सिर्फ आपके काम आ सकता है ठीक है अच्छा उसके अलावा है यह माइक्रफोन जो मैं अभी पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ और यह मैंने लिया था पिछले साल की मही में ठीक है तो लगबग हो गए इसको 11-12 महीने हो ठीक है एक साल के कड़ी मानलो आप और यह अच्छा सावंड अच्छा काम करता है काफी अच्छा काम करता है और झाल लेकिने अभी थills को बड़ा हुआ है मैंने जब लिया था अरौनड pist il यह ठीक है तो यह जो सैम्शन का माइक है यह अच्छा माइक है आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हो यह इंडस्टरी लेवल के स्वोंग आपको करवा सकता है लेकिन फिर भी कहां 38,000 वाले माइक कहां 5000 तो तो उस लेवल दो टच नहीं करेगा इतना जरूर कर देगा कि बंदा अर जैसे आपको काम आता रहेगा जैसे जैसे आपका बजट बढ़ेगा आप और अच्छा अप्ग्रेड कर लेना ठीक है यह माइक उन बंदों के लिए सबसे बैस्ट है जिनका बजट है स्टूडियो के लिए 20,000 तो उनमें वह असानी से अपना होम सेट बना सकते हैं और अच्छात उडियो इंटरफेस मेरा बिरिंजर इवयंट्व के साथ पेयर में थे ठीक है तो उसी से रिकोर्ड किया है मैंने घर में ये कहीं बाहर माह गया नहीं और आप सून लेना क्वाल्टी ठीक है तो यही थे माइक आज के अपने पास ठीक आमाउनों का बिरिंजर का और यह न्यूमार्ट जो BM800 है और यह सैम्सन इन चारो माइक में से जिसका जिस अपने बजट के रिखो अकोडिंग आप इन में से माइक के पाए इन में से अपना कोई भी माइक चूज कर सकते हो और अपना काम शुरू कर सकते हो आप ठीक है तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे आपको कुछ हैड़फोन बताऊंगा मैं कुछ मतलब पूरा स्टूडियो का आपका कवर कराएंगे कि कौन सा आपको समान लेना चाहिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना जरूर से और चैनल को लाइक कर देना कमेंट कर देना नेक्स्ट टोपिक और साथ के साथ प्यार बनाए रखना राम राम मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तके लिए बाई